Ramzan Mein Maut, मंज़ूर एहतेशाम। असद मियाँ की आंखें बंद थीं। एक पल के लिए मैंने सोचा, वापस चला जाऊं। दूसरे ही पल असद मियाँ आंखें खोले देख रहे थे। उन आंखों में कोहरा भरी हुई सुबह सी रोशनी थी। खुदा के लिए अयाज, सीना दर्द से टूटा जा रहा है। सुहैला भाभी आईने के सामने खड़ी हुई डैबिंग करके चेहरे के धब्बे मिटा रही थीं। कमरे में जलते हुए बल्ब की रोशनी धीरे धीरे बाहर फैलते अंधेरे के साथ उभरने लगी थी। सूरज डूबने में कुछ और देर थी। जमील, अरे जमील! सुहैला भाभी ने आवाज दी। असद मियाँ के पलंग की चादर सफेद थी। पलंग के नीचे दो फटी हुई चप्पलों में उलझी हुई एक सलापची थी, जिसे शायद वो पिछले कई घंटों से लगातार इस्तेमाल करते आ रहे थे। उनके पैर गंदे और एड़ियों की खाल चटकी हुई थी। बिस्तर पर चादर का वो हिस्सा जहां उनके पैर थे दागदार हो चुका था। जफर भाई आ रहे हैं, मैंने असद मियाँ से आंखें बचाते हुए कहना चाहा, लेकिन फिर मैंने देखा आंखें तो वो खुद ही बंद कर चुके थे। सुहैला भाभी ने मजाक उड़ाती हुई सी नजरों से मेरी तरफ देखा और फिर आवाज देने लगी, जमील, अरे कहाँ गारत हो गया? अरे आ रहा हूं। कहीं बाहर से आवाज आई। दूर आसमान में एक चमक सी फैली और एक सकते के बाद एक धमाका हुआ। असद मियाँ की आंखों के पपोटे हल्के से हिले, लेकिन आंखें बंद ही रहीं। दो, तीन, चार तोपें चल रही थीं। इफ्तार का वक्त हो गया था। लेकिन यार तोपें ही क्यों? ये तो बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे किसी को सलामी दी जा रही हो। सायरन भी तो बजाया जा सकता है। एक बार मेरे एक दोस्त ने पूछा था और मैं हंसकर रह गया था, अगर खुद साफ नहीं रह सकते तो दूसरों को तो चैन से करने दें। खुद के पलंग पर लेट नहीं सके, सारी चादर का सत्यानाश कर दिया। सुहैला भाभी खुद को एक खूबसूरत सिंगार मेज में लगे आईने में देखते हुए बुदबुदा रही थी। और अगर चांद दिख गया तो कलीद है, कोई धुली चादर भी ना होगी। मैंने देखा कि आईना बिल्कुल बेदाग था, लेकिन लकड़ी के बने मेज की फ्रेम की पॉलिश जगह जगह से उखड़ गई थी और कई जगह पड़े हुए गड्ढों से लकड़ी का अपना रंग झांकने लगा था। आईने के नीचे बेगिनती शीशियां रखी हुई थीं, कॉस्मेटिक्स, परफ्यूम्स, स्प्रेज की सुंदर शीशियां, जिनमें से मैंने अंदाजा लगाया कि ज्यादातर खाली होंगी। जमील तेजी से कमरे में दाखिल हुआ। हाथ उठाकर उसने सलाम किया, फिर अजीब तरह से मुस्कुराकर अपने बाप असद मियाँ की तरफ देखने लगा। क्या कह रही थी अम्मी? फिर जैसे मुझसे छुपाते हुए असद मियाँ की तरफ इशारा करके उसने आंखों ही आंखों में कोई सवाल अपनी माँ से पूछा। सुहैला भाभी ने होठ सिकोड़ कर गर्दन हिला दी। बुलाने के लिए तुम्हें घंटों आवाजें देनी पड़ती हैं। उनके लहजे में तेजी थी। मुझे क्या मालूम कि आप आ गईं, बगैर कहे तो चली गई थी। जमील ने दू बदू जवाब दिया। चांद दिखा?
देखो, तुम कहीं जाना मत, अभी थोड़ी देर बाद तुम्हें मेरे साथ चलना है। अम्मी, जमील ने शिकायती स्वर में कहा, शन्नो और दूसरे लड़के मेरा इंतज़ार कर रहे होंगे। मुझे उनके साथ जाना है। जाना वाना कहीं नहीं है, आप मेरा इंतज़ार कीजिए। कहते हुए सुहेला भाभी भीतर के कमरे में चली गईं। केवल असद मियाँ के सांस लेने की आवाज़। ज़फ़र मियाँ अब तक आए नहीं थे। क्या वो आएँगे? यार तुम चलो, मैंने इफ्तार पर कुछ दोस्तों को बुलाया है। असद मियाँ के तीसरे बुलावे पर उन्होंने मुझसे कहा था। मैं शहनाज आपा के पास बैठा ईद के शीर खुरमा की लिस्ट बना रहा था। तुम चलो, मैं आता हूँ। असद मियाँ के सिराने कैलेंडर के पन्ने कई महीनों से नहीं बदले गए थे। कमरे के एक हिस्से में काली अपहोल्स्ट्री के गहरे सोफे बिछे हुए थे। कोने में लंबे से बुक शेल्फ पर तरतीब और बेतरतीबी के साथ बहुत सी किताबें थीं। एनसाइक्लोपीडियाज, बिज़नेस डायरेक्टरीज और दाईं तरफ़ दीवार पर एक बिदकते घोड़े की पेंटिंग टंगी थी। सेंटर टेबल के नीचे का कालीन फट चुका था। वैसे भी कालीन का डिज़ाइन ज़्यादा इस्तेमाल की वजह से डल हो गया था। केवल कुछ उड़े उड़े से रंग थे, जिनमें बुनियादी यकसानियत शायद धूल की शिद्दत की वजह से थी। ज़फ़र नहीं आए अब तक? असद मियाँ की झिलमिलाती सी आँखें मेरी तरफ़ देख रही थीं। कुछ दोस्तों को खाने पे बुलाया है, आते ही होंगे, मैंने धीरे से कहा। कब से तबीयत खराब है आपकी? हैं? तबीयत? चार पाँच दिन से खराब है। सीने में सख्त दर्द है, दिल बिल्कुल बैठा जा रहा है। उनकी साँसें कहते हुए ऊपर नीचे हो रही थी। तमाशाबाजी है, निरी एक्टिंग, और सारे मर्जों की एक ही दवा है, पैथिडीन। असद मियाँ के दूसरे बुलावे पर ज़फ़र मियाँ ने झुंझला कर कहा था, कुछ और काम भी करने हैं, चाँद दिख गया तो कल ईद है, मज़ाक बना लिया है उन्होंने तो। फिर घड़ी खोलकर यूँ झटका देने के बाद उसे कान से लगाकर सुनने लगे। उस समय मुझे गाँव से आए कोई एक घंटा ही हुआ था। किसी डॉक्टर को दिखाया? मैंने असद मियाँ की कलाई थामते हुए पूछा। सब कुछ फिर से खामोशी में डूब गया। असद मियाँ छत की तरफ़ मुस्कुराती सी नज़रों से देख रहे थे। उनकी निगाहें जाने या अनजाने छत के उसी हिस्से पर टिकी थीं, जहाँ पंखा लगाने का हुक था। बिजली की फिटिंग वहाँ तक बाकायदगी से जाकर एकदम दो नंगे वायरों की आँखों से झांकने लगी थी। यार तुम मेरा एक काम कर दो। उनकी आवाज़ और आँखें पहली बार मेरी ओर मुड़ी। जी, मेरी तबीयत ठीक नहीं है और मैंने कल से इंजेक्शन भी नहीं लिया है, कल दोपहर से। शायद उससे तबीयत कुछ बेहतर हो जाए। उनके स्वर में बला की मिन्नत थी। तीन इंजेक्शन पैथिडीन के मदन के यहाँ मिल जाएँगे। मैंने धीरे से ठंडी सांस ली। असद मियाँ बिना पलकें झपकाए उन्हीं मिन्नत भरी नज़रों से मेरी ओर देख रहे थे। उसी समय हाथ में काले चमड़े का बैग थामे, प्याजी रंग की साड़ी पहने सुहैला भाभी कमरे में दाखिल हुई।
मुझे जरा बाहर जाना है, जैसे उन्होंने अपने आप से कहा, ये जमील कहाँ चला गया? फिर बिना किसी जवाब की प्रतीक्षा किए वो पर्दा उठाकर वहाँ से बाहर निकल गईं। असद मियाँ उसी तरह मेरी तरफ़ देख रहे थे। सीढ़ियाँ उतरते उतरते मैं न चाहते हुए भी ज़फ़र मियाँ के घर की ओर मुड़ गया। फलक मंजिल के बाहरी हिस्से में ज़फ़र मियाँ और इसके पीछे उनकी छोटी बहन शाहिदा रहती थी। पिछले टुकड़े में सबसे बड़े भाई असद मियाँ का खानदान था। घूमकर मैं ज़फ़र मियाँ के कमरे में पहुँचा। शहनाज आपा तन्नू को उसका ईद का जूता दिखा रही थी। मामू आ गए, मामू, देखिए मामू, अब्बू हमारा नया जूता लाए। तन्नू बहुत खुश था। और बेटा, मामू को तुमने नहीं बताया कि तुमने शेर कैसे मारा था और तुम्हारी बंदूक कहाँ है? ज़फ़र मियाँ बाहर के कमरे से अंदर आ गए। तन्नू नकल करके बता रहा था कि झाड़ी में से हाउ करता कैसे शेर बाहर निकला और कैसे उसने अपनी कॉर्क वाली बंदूक से उसे ढेर कर दिया। फिर दीवान पर बिछी शेर की खाल की तरफ़ इशारा करके उसने ठेठ शिकारियों वाले लहजे में कहा, उसी की खाल है। ज़फ़र मियाँ हंस हंस कर लोटे जा रहे थे। भाई खाना तैयार हो गया रियाज? रोजा था, सूख गए होंगे, उन्होंने शहनाज आपा से कहा और दोनों बावर्ची खाने की तरफ़ चले गए। तन्नू अपनी बंदूक लटकाए शायद दादी माँ को शेर का शिकार सुनाने चला गया और मैं अकेला दीवान पर बैठा रह गया। कमरे के दो कोनों में रखे लैंप्स के शेड में से रोशनी छन छन कर कमरे में घुल रही थी और कुल मिलाकर ऐसा लग रहा था कि सूरज निकलने के थोड़े पहले या डूबने के बिल्कुल बाद का सा समय हो। बीच में महोगनी के सिरहाने से खूबसूरत दोहरी मसहरी लगी थी, जिसके लिए ऊपर छत में मच्छरदानी की स्ट्रिंग्स लटक रहे थे। बाजू में दीवार से लगी हुई गहरे काले रंग की वार्डरोब्स थी और उसके बाद लगभग कोने के लैंप के पास ड्रेसिंग टेबल, बिल्कुल वैसी ही जैसी असद मियाँ के घर में थी। इसमें पॉलिश की चमक अब भी बाकी थी। दूसरी तरफ़ जूते रखने का स्टैंड था, जिसमें बहुत से जनाने और मर्दाने जूते रखे हुए थे। पलंग से अटैच्ड सिरहाने पर एक छोटा सा बुक रैक था, जिसमें कायदे से रखी हुई किताबें थीं। पूरे कमरे में ब्लड रेड और ब्लैक के मिले जुले पैटर्न का कालीन बिछा था। नहीं, ज़फ़र मियाँ नहीं भूल सकते। फिर क्या जानकर वो असद मियाँ के ज़िक्र को टाल गए। पंद्रह दिन पहले जब मैं गाँव से आया था, असद मियाँ की तबीयत खराब चल रही थी, बल्कि रमज़ान से पहले तो एक दिन उनकी हालत बहुत नाजुक हो गई थी। तब मैंने ज़फ़र मियाँ से कहा था कि किसी डॉक्टर को दिखा दें। यार तुम कमाल करते हो, हर तीसरे दिन किस डॉक्टर को दिखाया जा सकता है? फिर कुछ बीमारी भी तो हो। सड़क पर कोई पहचान वाला मिल जाए तो टांग में चोट लगने से फ्रैक्चर तक की कहानी उसे सुना देते हैं, दवा के पैसे मांग लेते हैं और ले देकर वही पैथिडीन। किसी जान पहचान वाले के यहाँ अगर मुर्गियाँ पली हो तो जाकर कहेंगे कि बच्चों ने बहुत दिनों से अंडे नहीं खाए हैं। जो कुछ मिल जाए उसे सिंधी को बेच देंगे और फिर वही पैथिडीन। जीना हराम कर दिया है। और इंश्योरेंस वालों से तो जो मकान का किराया मिलता है वो भी इनके घपलों में उड़ाते हैं।
जमील चोरी के अलावा अब सट्टे में भी शौक करने लगा है। इधर भाभी की हरकतें देखो, नसरीन भी उन्हीं के रास्ते पर जा रही है। पता नहीं किन किन हरामजादों के साथ खुली हुई जीपों में घूमती फिरती हैं। यही सब दोनों छोटी बेटियां भी करेंगी। वो तो बहुत गनीमत है कि सारा और समीना की शादी हो गई। मियां हमने तो उधर फटकना भी छोड़ दिया है। अम्मी की जिंदगी तो हराम हो ही गई। तुम खुद सुनते रहते हो, दुनिया की कौन सी जलालत बची है जो अब फलक मंजिल के नाम से जोड़ी न जा सके। और फिर मेरी अपनी भी प्रॉब्लम्स हैं। आखिर कब तक, कब तक बताओ। जफर मियां के चेहरे पर ऐसा तास्सुर था जैसे उनके अनजाने में ही मैंने उन्हें किसी भद्दे मजाक में घसीट लिया हो। और असद मियां की मां बदनसीब है। मां ने फूट फूट कर रोते हुए कहा था, जिंदगी और मौत दोनों की तरफ से बदनसीब। जैसे जिया है वैसे ही मरेगा। रमजान के मुबारक महीने में तो उस गुनहगार को मौत तक नसीब नहीं हो सकती। और फिर जैसे कुछ सोचकर वो चुप हो गईं और बहुत देर तक कुछ बोली भी नहीं। मैं जफर मियां के कुछ कहे बगैर कमरे और फिर फलक मंजिल के बाहर आ गया। खुली सड़क पर हल्की सी खुनकी का एहसास हो रहा था। बहुत आगे स्ट्रीट लैंप जल रहा था और वहां तक घुप अंधेरा था। मेन रोड तक पहुंचने के लिए मुझे काफी पैदल चलना था। पीछे से आते हुए स्कूटर की रोशनी और आवाज से सड़क पर छाया हुआ अंधेरा जैसे धड़का। फिर खामोशी और अंधेरा एक दूसरे में घुलकर दूर तक फैलते चले गए। जिंदगी में लेन देन के कुछ कानून शायद लिखे ही नहीं गए। ये भी क्या कि जो कुछ हमें तर्क विरसे में मिल जाए उसे हम अपना समझकर ज़रब देने के तरीके ढूंढने लगें। ये न लिखे गए कानून उन लोगों के लिए हैं जो सिर्फ उस चीज को छूते हैं जिस पर अपना हक तस्लीम करते हों, जो अपने दाव पर लगाकर वसूल की हो। बाकी सब तो जमाने की तरफ से लादा गया बोझ है। एक बार काफी ज्यादा शराब पीने के बाद मेरे सामने असद मियां ने लोगों से कहा था, उस रात जुए में वो कोई बीस हजार रुपए हारे थे। तब जफर मियां और शहनाज आपा की शादी को दो साल हुए थे और मैं अलीगढ़ की छुट्टियों में कुछ दिन के लिए शहनाज आपा के पास ठहरा था। मुझे पता नहीं क्यों असद मियां अच्छे लगते थे। मेरे उनसे ज्यादा मेल मिलाप को देखते हुए शहनाज आपा ने मुझे समझाया भी था कि मैं उनके पास ज्यादा न जाया करूं, क्योंकि वहां लोग जुआ खेलने और शराब पीने के लिए इकट्ठे होते थे। फिर धीरे धीरे सब सामने आ गया। असद मियां ने फलक मंजिल तीन अलग अलग पार्टियों को रहन रख दी थी। इंश्योरेंस कंपनी के कुछ दूसरे मालदार सेठों को। देखते ही देखते डिक्रियां आने लगीं और फलक मंजिल के एक बड़े से हिस्से को फ्लैटों में तब्दील करके किराए पर उठा दिया गया, उधार वालों की किस्तें चुकाने के लिए।
असद मियाँ की माँ ने पहले काफ़ी बर्दाश्त किया, क्योंकि असद मियाँ वैसे भी उनके सबसे लाडले बेटे थे। नवाबों से ज़्यादा लाड से पाला था मैंने इसे, आँखों में आँसू भरकर वो कहा करती थी। लेकिन फिर उन्होंने इस बात को लेकर मुकदमा दायर कर दिया कि जायदाद क्योंकि उनके नाम थी, इसलिए उनके जीते जी उसे रहन रखने का हक असद मियाँ को नहीं था। हाईकोर्ट में मुकदमा चल रहा था और उम्मीद थी कि असद मियाँ के हिस्से को छोड़कर ज़फ़र मियाँ और शाहिदा को उनका हक मिल जाएगा। शाहिदा के ख्याल से मेरे मुँह में तो कड़वाहट फैल गई। अलीगढ़ जाने से पहले मैं शाहिदा के बहुत करीब आ गया था और मेरी आने वाली ज़िंदगी के ज़्यादातर प्लानों में मैंने शाहिदा को शामिल समझा था। प्लान, जैसे मैंने खुद ही से कहा, दो साल की मेहनत के बावजूद मैं प्री मेडिकल में इतने मार्क्स न ला सका कि किसी मेडिकल कॉलेज में दाखिला पा सकूँ। जब तीन साल बाद मैं मुस्तकिल तौर पर शहर लौटा तो शाहिदा घर में बच्चों को पढ़ाने वाले मास्टर साजिद से शादी कर चुकी थी। साजिद एक गरीब घर का लड़का था और खानदान के उन तेज़ी से बिगड़ते हालात में शायद शाहिदा को वही एक सहारा नज़र आया था। बहरहाल, इस बात को भी अब पाँच साल हो चुके हैं। शाहिदा और साजिद का एक बच्चा था और अब असद और ज़फ़र मियाँ की माँ भी अपनी बेटी और दामाद के साथ ही रहती थी। सड़क के अगले मोड़ का बल्ब भी किसी ने फोड़ दिया था। अंधेरा उसी तरह छाया हुआ था। सिर्फ़ पास की कोठी की हल्की सी रोशनी नज़र आ रही थी और कुत्ते के भौंकने की आवाज़ें। मेरे कदम धीरे धीरे उठते रहे। सबसे ज़्यादा हैरत मुझे असद मियाँ के उस अंदाज पर होती थी, जिसके साथ उन्होंने पिछले आठ सालों में हर स्टेज पर हालात को स्वीकार किया था। एक खास लापरवाही और बेनियाजी उनके अंदाज में थी। माँ से कोई बात मनवाने में नाकाम होने से लेकर जुए में कोई रकम हारने और उसके बाद अब अपने एक जमाने के यार दोस्तों के एक रुपए तक के इनकार को उन्होंने कबूल कर लिया था। एक जमाने में जो तास्सुर उनके चेहरे पर खाने में कोई नापसंद चीज़ को देखकर होता था, आज वही किसी भी दोस्त या अजनबी की झिड़की, व्यंग या मज़ाक सुनने के बाद होता है। ज़फ़र मियाँ ने हालात से लड़ने के लिए हाथ पैर मारे थे। अब उनके दोस्तों की महफिलें भी कम हो गई थी। तफरीहें कम हो गई थी। यहाँ तक कि कभी कभी तो ब्यूक में पेट्रोल डलवाना भी मुश्किल हो जाता था। शहनाज आपा अच्छे कल की ख्वाहिश में लॉटरियों के टिकट खरीदती रहती थीं, लेकिन फिर भी उनकी बदहाली एक खास स्टेज तक आकर रुक गई थी। शाहिदा भी एक हरी भरी बेल की तरह अपने सबसे करीब की दीवार का सहारा लेने पर मजबूर हो गई थी। लेकिन असद मियाँ बिना किसी तब्दीली के वक्त के साथ साथ नीचे बैठते गए थे, जैसे उनकी नज़रों में जो कुछ हो रहा था वही हो सकता था।
शहर के विभिन्न हिस्सों में न जाने कितने लोगों से उन्होंने झूठ बोलकर पैसे लिए थे। किसी को नायाब कारतूस लाके देने को तो किसी को कोई और ज़रूरी चीज़ दिलाने के बहाने, किसी से बीमारी, किसी से भूख का बहाना, लेकिन किसी शर्म का तासुर उनके चेहरे पर कभी नहीं रहा। यहाँ तक कि पिछले दिनों तो वो पीर फकीरों की मज़ारों पर बैठने लगे थे, नज़र और चढ़ावे मिल जाने की उम्मीद में। जमील चोरी करना सीख गया था, लेकिन उसके चोरी करने पर असद मियाँ ने कभी कोई ऐतराज नहीं किया। सारा घर उनको भूल कर उनकी तबीयत की तरफ़ से आँखें बंद करके ईद की तैयारियों में लगा था। ज़फ़र मियाँ के यहाँ एक हफ़्ते से घर की लिपाई पुताई चल रही थी। शाहिदा और ज़फ़र मियाँ के यहाँ बच्चों के कपड़े सिए जा रहे थे। शीर खुरमे के लिए सूखे नारियल घिसे जा रहे थे। बादाम, पिस्ते काट और धोकर सुखाए जा रहे थे। गरज ये कि हर आदमी अपनी जगह मशगूल था और असद मियाँ जैसे सबकी मजबूरी को समझते थे। असद मियाँ को इन सब लोगों, बहन, भाई, माँ और दोस्तों के बीच देखकर पता नहीं क्यों मुझे हमेशा ऐसा लगता था जैसे सिर्फ़ एक असद मियाँ ही अपने मुकाम पर थे और सारी दुनिया बदल गई थी। फलक मंजिल का बाहरी हिस्सा गहरे अंधेरे में डूबा हुआ था। कंपाउंड वॉल में जगह जगह रखने पड़ गए थे और कई जगह आसानी के ख्याल से लोगों ने दाखिले के लिए दीवार तोड़ डाली थी। दाखिले के दरवाजे की जगह दोनों तरफ़ सिर्फ़ सीमेंट के पिलर्स रह गए थे। सामने पोर्च में ज़फ़र मियाँ की ब्यूक खड़ी थी। दाईं तरफ़ शाहिदा और साजिद का हिस्सा था, जिसके बाहर एक साइकिल खड़ी थी। इसके ऊपर और आगे दूर तक फलक मंजिल का हिस्सा और ज़मीन किराए पर उठा दी गई थी। अपने वकील दोस्तों के मशवरे और मदद से ज़फ़र मियाँ ज़मीन का कुछ हिस्सा मॉर्टगेज से बचाने में कामयाब हो गए थे। इस हिस्से पर शहनाज आपा ने अपना जेवर गिरवी रखकर एक छोटा सा फ्लैट बनवा दिया था, जिसमें किराए पर कोई मिलिट्री के मेजर रहते थे। दाईं तरफ़ कंपाउंड में घास ही घास थी, जो बीच में बने खूबसूरत हौज और फव्वारे को जैसे निगल गई थी। पोर्च पर से गुजरकर घूमने के बाद फलक मंजिल का वो हिस्सा था, जहाँ असद मियाँ रहते थे। उनके कमरे की हल्की हल्की रोशनी मुझे दूर ही से नज़र आ रही थी। दूर सामने लगभग पचास फीट नीचे लहरें मारता हुआ तालाब था। कमरे के बाहर लगे यूकलिप्टस के नीचे खड़े होकर बरसात की खामोश तेज हवा की रातों में मैंने अक्सर पानी की लहरों और यूकलिप्टस की पत्तियों की थरथराहट को सुना था। इस वक्त दोनों चीज़ें चुप थीं। सीढ़ियाँ चढ़ने के पहले एक लम्हे के लिए मैं रुका। दूर दाईं तरफ़ दरख्तों और जंगली घास में घिरी लकड़ी के अध टूटे शेड्स दिखाई दे रहे थे। उस हिस्से में जहाँ की छत गिर चुकी थी या टीन की छत उतार कर बेची जा चुकी थी, किसी ऊपरी कमरे की रोशनी एक आरा मशीन पर पड़ रही थी, जो नामालूम कैसे अपनी जगह लगी रह गई थी। ऐसा लग रहा था कि कोई झुकी कमर की शबीह पनाह ढूँढने के लिए वहाँ जा छुपी हो या वहाँ से पनाह पाने के लिए सर उठाकर खड़ी हो।
मेरी आंखों में वर्कशॉप का पुराना नक्शा घूम गया। असद मियाँ के बाप अपने जमाने में सूबे के सबसे बड़े लकड़ी के व्यापारी और फर्नीचर के डीलर थे। एक ही वक्त में कोई डेढ़ सौ कारीगर उनके शेड में काम किया करते थे। दरवाजा खुला हुआ था। असद मियाँ की बेचैन निगाहें मुझ पर ठहर गईं। वो बिस्तर पर उठकर बैठ गए। एक पल के लिए वो कुछ सोचते रहे, फिर झपट कर उन्होंने इंजेक्शन मेरे हाथों से ले लिया। लगाएगा कौन? मैंने हिम्मत करके पूछा। जवाब में असद मियाँ मुस्कुराते हुए बिस्तर से उठे। खड़े होने की कोशिश में पहले तो वो डगमगाए, फिर संभल कर नंगे पैर ही अंदर के कमरे में चले गए। थोड़ी देर बाद वो सिरिंज हाथ में लिए वापस आए और देखते ही देखते वो तीनों इंजेक्शन उन्हीं के हाथों उनके खून में दाखिल हो गए। पसीने की नन्ही नन्ही बूंदें उनके माथे पर जगमगाने लगी। उनके मुंह से सी सी की आवाजें निकल रही थीं। थोड़ी देर आंख बंद किए, गर्दन अकड़ाए वो बिल्कुल खामोश बैठे रहे और फिर जब उन्होंने आंखें खोली तो उनमें दर्द और तकलीफ का तासुर पूरी तरह खत्म हो चुका था। मुझे एकदम ऐसा लगा जैसे मैं किसी चीज का इंतजार कर रहा हूं, किसी ऐसी चीज का जो मैं चाहता था कि न हो, लेकिन फिर भी मुझे उसका इंतजार था। असद मियाँ के अगले सवाल का, वो सवाल जो मुझे मालूम था, जो मैं चाहता था कि वो न करें, लेकिन वो करने वाले थे। यार यार किसी के पास तीन सौ बोर के कारतूस मिल सकते हैं? आबिद मियाँ को चाहिए। सुना है पीस कोर में कोई आदमी बेच रहा है। इसके बाद थोड़ी देर के लिए खामोशी रही। असद मियाँ बिस्तर पर लेटकर मेरी तरफ करवट ले चुके थे। मैंने जैसे पहली बार देखा कि असद मियाँ के सर पर बाल बहुत कम रह गए थे। उनके सर की खाल बालों में से तकरीबन साफ नजर आने लगी थी और फिर बालों का रंग सफेद न काला, बिल्कुल राख का सा हो गया था। अच्छा, तुम्हारी खेती के क्या हाल हैं? मुझे लगा जैसे लहजे में कुछ छुपा था, मजाक, तंज या कुछ और, लेकिन मैं समझा नहीं। ठीक है, ट्रैक्टर चल रहा है, मैंने जरूरतन जवाब दिया। मेरा मशवरा मानो तो ये है कि तुम अब संजीदगी के साथ पढ़ डालो। क्या रखा है इन खेती वेती में? आज तो बहन है, कल भांजे बड़े हो जाएंगे, फिर क्या करोगे? ये तुम्हारे बस का नहीं। अभी तो सब खुश हैं कि बहनोई के मौत के बाद भाई बहन और भांजों के लिए कितना कर रहा है, लेकिन धीरे धीरे सब बदल जाएगा। अरे हाँ, ये तो बताओ, क्या तुमने कभी किसी जिन को देखा है? जिन? जी? मुझे यकीन नहीं आया कि असद मियाँ क्या पूछ रहे हैं। जिन? मेरा मतलब जिन्नातों से है। लोग नमाजें वजीफे पढ़कर जिन्नों को अपने कब्जे में कर लेते हैं। क्या कहते हैं उन्हें? मुवक्किल। मुवक्किल जिसके कब्जे में हो उसकी हर ख्वाहिश पूरी करता है, हर काम करता है किसी भी तरह का। आज एक साहब कह रहे थे कि उन्होंने एक जमाने में जिन्नों को देखने और कब्जे में करने के लिए बड़े जतन किए थे। वीरानों में जा जाकर इबादतें की, उजाड़ और गैर आबाद मस्जिदों में अजानें दी, लेकिन उन्हें कभी कोई जिन इंसानी शक्ल में नज़र नहीं आया। हाँ एक सांप ज़रूर नज़र आया था, कोई डेढ़ बलिष्ठ लंबा, बहुत ही खूबसूरत लाल रंग का। वैसे खुदा मालूम उन्हें ये कैसे पता चला कि वो जिन ही था। कभी तुम्हारा दिल चाहता है क्या कि किसी जिन को देखो? जी जी नहीं। मुझे झुरझुरी सी आ रही थी। एक जमाने में शहर में एक पहुँची हुई औरत थी। सुना है उसके कब्जे में एक मुवक्किल था। ज़ाहिर है वो उनकी हर ख्वाहिश पूरी कर सकता था, लेकिन बेचारी मरी बहुत गरीबी में। क्या पता कभी कब्जे में आए तो कुछ पता चले। और असद मियाँ हंसने लगे। तुम गाँव कब जाओगे वापस? उन्होंने पूछा। बासी ईद को या उसके अगले दिन? खेतों के लिए खाद का कोई इंतज़ाम हुआ? जी, अभी तक तो नहीं। ओ हाँ अरे वो फर्टिलाइजर्स कॉरपोरेशन के शर्मा जी मेरी पहचान के हैं। एकदम असद मियाँ मेरे चेहरे की बजाय कहीं और देखने लगे, जैसे उनकी आँखें मुझसे बचना चाह रही हों। मैंने यूँ ही बताया, तुम चाहो तो मैं खाद दिलवा दूँ। उन्होंने जुमला वहीं छोड़ दिया। अब असद मियाँ छत की तरफ़ देखने लगे और एक ठंडी सांस लेकर थकी अड़ी आवाज़ में बोले, बस, अब तुम जाओ, अब मैं ठीक हूँ। उनकी आँखें झिलमिला गईं। सन्नाटे में लहरों की आवाज़ और यूकेलिप्टस की पत्तियों की थरथराहट शुरू हो गई। सब लोग अपने आप को जैसे उस हादसे के लिए तैयार कर चुके थे। कमरे में पूरी फलक मंजिल जमा थी। असद मियाँ के हलक से अजीब सी आवाज़ें निकल रही थी और उनका मुँह फटकर खुल गया था। गर्दन और माथे की रगें खिंचकर उभर आई थीं और चेहरे पर नीलाहट दौड़ने लगी थी। बिल्कुल वैसी ही नीलाहट जैसी बर्फ़ में दबे गोश्त में पैदा हो जाती है। सुहैला भाभी उसी प्याजी साड़ी में उनका सर अपनी गोद में रखे बैठी थीं और उनके चेहरे पर एक अजीब सी वीरानी घेर आई थी। उनकी खूबसूरत साड़ी में असद मियाँ का मैला चेहरा बड़ा बेमेल लग रहा था। यासीन शरीफ, पढ़ो मियाँ, सैयदानी बुआ ने ज़फ़र मियाँ से कहा और ज़फ़र मियाँ झपट कर भागे। कुछ ही लम्हे बाद वो पंच सूरा हाथ में लिए कमरे में लौटे। टोपी लगाने से उनके चेहरे पर एक अजीब से सीधेपन या बेवकूफ़ी का सा तासुर पैदा हो गया था। चश्मे के पीछे उनकी आँखों में बेचैनी थी। असद मियाँ के सिरहाने बैठकर वो धीमी धीमी आवाज़ में यासीन शुरू कर चुके थे। मौत की तकलीफ़ को कम करने के लिए कहीं से किसी की हिचकियों की आवाज़ उभर रही थी। पल भर के लिए मानो सब कुछ रुक गया। असद मियाँ का जिस्म बेहरकत हो गया था, पर सुहैला भाभी की चीख से पहले ही असद मियाँ ने आँखें खोल दी। फिर बड़े मासूमाना अंदाज में उन्होंने अपने चारों तरफ़ इकट्ठी भीड़ पर नज़र डाली। ज़फ़र मियाँ यासीन शरीफ पढ़ना बंद कर चुके थे। सुहैला भाभी के चेहरे पर वही तंजिया सी मुस्कुराहट फिर खेलने लगी। वो एक चमचे से असद मियाँ के हलक में पानी टपका रही थी। मैंने घड़ी की तरफ़ देखा, रात के साढ़े बारह बज चुके थे।
कुछ बोलो बेटा, कैसी तबीयत है, क्या हो गया था? असद मियाँ की माँ कह रही थी। उनकी आवाज ऐसी लग रही थी जैसे किसी ग्रामोफोन रिकॉर्ड को कम स्पीड पर बजा दिया गया हो। आंखों से आंसू बह रहे थे जिन्हें वो दुपट्टे के पल्ले से पोंछ रही थीं। उनके एक जमाने के नरम और नाजुक हाथों में दूर ही से नजर आ जाने वाला खुरदरापन आ गया था। जफर मियाँ खड़े हुए सर टोपी के एंगल को लगातार बदल रहे थे। पंचसूरा अब भी उनके हाथ में दबा था। फिर सुहैला भाभी ने असद मियाँ का सर तकियों पर रख दिया। असद मियाँ की निगाहें चारों तरफ गर्दिश कर रही थीं। सब कुछ गहरी खामोशी में डूब गया था। सिर्फ असद मियाँ की माँ की सिसकियां थी जो धीरे धीरे कम हो रही थीं। असद मियाँ थोड़ी कोशिश के बाद तकिए के सहारे बैठ गए। उनके चेहरे की मुस्कुराहट हर पल गहरी होती जा रही थी। कमरे में कोई अपनी जगह से हिला तक नहीं। अचानक अपने कमजोर जिस्म के बावजूद असद मियाँ ने खनकती सी आवाज में कहा, नहीं नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हूं, घबराइए मत, कुछ नहीं होगा, कम से कम रमजान की कल शाम तक तो नहीं, आप यकीन कीजिए। खुदा मालूम असद मियाँ किससे कह रहे थे, लेकिन उनकी उस मुस्कुराहट में मुझे यूं लगा जैसे हजारों कह कहे घिराए हो। फिर धीरे धीरे लोग असद मियाँ के कमरे से रुखसत होने लगे। थोड़ी देर बाद मैं अकेला वहां रह गया। सुहैला भाभी शायद अंदर कपड़े बदल रही थीं और बच्चे सोने के लिए लेट चुके थे। मैं खामोश जमीन पर बैठा कालीन को घूर रहा था। उनके डिजाइन, उनके रंग के बारे में सोच रहा था। थोड़ी देर में असद मियाँ को नींद आ गई और वो खर्राटे लेने लगे। उठते वक्त मैं सोच रहा था कि उस रात असद मियाँ के कमरे में शायद हर आदमी मायूस होकर वापस लौटा था। अगली शाम साढ़े चार बजे मैं जफर मियाँ के कमरे में बैठा ईद की खरीदारी का बजट सोच रहा था। शहनाज आपा और जफर मियाँ आखिरी रोजे के इफ्तार पर कहीं इनवाइटेड थे और तन्नू शाहिदा के यहाँ चला गया था। सवेरे मैं असद मियाँ को देखने गया था और खिड़की में से उन्हें कोई किताब पढ़ता देखकर वापस आ गया था। मैं लिस्ट बना ही रहा था कि जमील भागता हुआ कमरे में दाखिल हुआ और बोला, आपको अब्बू बुला रहे हैं, उनकी सांस फूल रही है। अम्मी घर में है? मैंने पूछा। कोई भी नहीं है। तबीयत कैसी है उनकी? वैसी ही है, सीने में दर्द हो रहा है, आपको जल्दी से बुलाया है। जमील मेरे जवाब का इंतजार कर रहा था। तुम चलो, मैं आ रहा हूं। पैथिडीन के लिए बुलाया होगा, मैंने सोचा, और पांच रुपए का नोट मैंने अपनी जेब में रख लिया। असद मियाँ की हालत फिर रात जैसी हो रही थी। रंग नीला पड़ गया था, आंखों की पुतलियां फिर गई थीं और सांस बहुत तकलीफ से आ रही थी। एकदम पता नहीं क्यों मुझे डर सा लगा जैसे मैं किसी सुनसान सड़क पर अकेला खड़ा रह गया हूं।
थोड़ी देर में लोग इकट्ठा होना शुरू हो गए और मैं भागता हुआ डॉक्टर को बुलाने के ख्याल से बाहर भागा। काफ़ी दौड़ने के बाद मुझे एक टैक्सी मिली। जब डॉक्टर के साथ टैक्सी फलक मंजिल में दाखिल हुई तो बहुत देर हो चुकी थी। शाम के लंबे साए ज़मीन पर फैलते जा रहे थे। कमरे में एक तरफ़ सिसकियाँ ही सिसकियाँ सुनाई दे रही थीं। असद मियाँ की आँखें खुली हुई थीं। अजीब ढंग से कहीं देख रही थीं। कम रोशनी में लग रहा था कि जैसे उन आँखों में मिला जुला गुस्सा और मुस्कुराहट अब भी बाकी हैं। सकते के आलम में मैं उनके चेहरे को देखता रहा, फिर आगे बढ़कर उन खुली आँखों को बंद कर दिया। डॉक्टर ने उनका जिस्म एक सफ़ेद चादर से ढक दिया। एकदम किसी चीज़ ने मेरा ख्याल असद मियाँ के मुर्दा चेहरे से अपनी तरफ़ खींचा, जैसे दरो दीवार हिल गए हो, जैसे गोला फलक मंजिल के बिल्कुल ऊपर आकर फूटा हो। दो, तीन, चार, तोपें चल रही थीं, रोज़े के इफ्तार की, ईद के चाँद की, रमज़ान अब खत्म हो रहे थे।